दोस्तों, स्वागत है आपके ही अपने YouTube channel पे। आज के इस वीडियो में जो हम बात करेंगे wazirx exchange के बारे में और जो नई अपडेट निकल के आई है wazirx exchange के बारे में और wazirx के जो सीईओ है आ, वो समथिंग wazirx exchange के जो सीईओ हैं Nischal Shetty वो समथिंग Dubai शिफ्ट हो रहे हो रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे जो अपडेट दिया है बिजनेस टुडे डॉट इन जो एक वेबसाइट है उसके ऊपर एक यहाँ पे दिया है कि भाई ये जो सीईओ हैं वो समथिंग Dubai शिफ्ट हो चुके हैं ऑलरेडी। तो यहाँ पे इन्होंने एक कारण बताया भाई जो डेवलपमेंट जो इंडिया का जो तीस परसेंट टैक्स है and virtual digit assets in addition एक परसेंट ट्रांजेक्शन का जो चार्ज है उसकी वजह से यहाँ पे ये Dubai शिफ्ट हो चुके हैं, ठीक है। जो न्यूज़ है वही बता रहा हूँ, अदरवाइज़ आप सभी जानते हैं कि इनके Dubai शिफ्ट होने की वजह से अगर wazirx exchange के ऊपर क्या इफेक्ट गिरेगा वो यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अदरवाइज़ अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन की घंटी को ज़ोर से बजाइए जिसमें आपको नई नई अपडेट हमेशा मिलती रहे। दोस्तों दूसरा एक कारण है कि जब से 30 परसेंट टैक्स लगा है और एक परसेंट ट्रांजैक्शन फीस लगी है तब से wazirx exchange छोड़ के इंडियन जितने भी एक्सचेंज है इंडियन एक्सचेंज उसमें समथिंग 60 से 70 परसेंट वॉल्यूम यानी कि ट्रेडिंग वॉल्यूम की गिरावट आई है, जो एक सोचने वाली यहाँ पे बात हो सकती है। दूसरी बात कि यहाँ पे बिजनेस टुडे ने बताया भाई यहाँ पे जो इनके सीईओ हैं Nischal Shetty और वो यहाँ पे Dubai में शिफ्ट हो चुके हैं। इसके अलावा सूत्रों ने कहा कि यहाँ पे पूरा पूरा परिवार Dubai चला गया है और हालांकि wazirx का अभी बम्बई और बेंगलुरु में एक कार्यालय है, यानी कि बम्बई में इनका ऑफिस है और बेंगलुरु में भी इनका ऑफिस है। इसके अलावा अगर wazirx की अगर बात माने तो यहाँ पे जो इनके जो अधिकारी हैं, मुख्य उद्योग अधिकारी जो हम बोलते हैं वो वो हैं, उसमें भारत से भारत से जो भारत में जो ये एक्सचेंज है वो काम करता रहेगा। आप यहाँ पे ट्रांजैक्शन सेलिंग बाइंग कर सकते हैं और यहाँ पे wazirx का पूरा जो सिस्टम है वो यहाँ पे चलता रहेगा। wazirx exchange की अगर बात करें करते हैं तो सत्तर से अधिक स्थानों पर कर्मचारी के साथ ये यहाँ पे काम कर रहे हैं, यानी कि इनकी अलग अलग जगह पे इनके जो लोग हैं वो यहाँ पे सपोर्ट सिस्टम में यहाँ पे बना हुआ है। और इसी सुविधा की वजह से WazirX में WazirX जो है एक्सचेंज है वो ट्रेडिंग का जो काम है वो करता रहेगा। और इनका जो मेन मुख्यालय एक ऑफिस है जो बोलते हैं मुंबई में और बेंगलोर में है, यानी कि इंडिया में दो ऑफिस हैं और ये इसी तरह से यहाँ पे काम करते रहेंगे और जो भी अपडेट होगी वो यहाँ पे मिलती रहेगी। दोस्तों अगर भारत सरकार की माने तो यहाँ पे वन परसेंट कटौती के अलावा जो डिजिटल संपत्ति पर तीस परसेंट टैक्स लगाने के बीच एक अलग सा थोड़ा सा वो हो जाता है। और इसकी एक वजह थी कि समथिंग इंडियन एक्सचेंज के अंदर लगभग लगभग साठ से सत्तर परसेंट की ट्रेडिंग वॉल्यूम यहाँ पे कम हो चुकी है। और इसके अलावा आप चेक कर सकते हैं भारत के भारत ने पिछले साल जून 2000 जून में Nischal Shetty को समथिंग wazirx exchange या फिर Nischal Shetty की अगर बात करते हैं तो सत्ताईस सौ नब्बे करोड़ रुपये की cryptocurrency के हिसाब से उनको एक नोटिस जारी किया था और इसकी वजह से मेरे को लगता है कि ये वहाँ पे शिफ्ट हो चुके हैं। तो दोस्तों WazirX कॉइन की अगर बात करते हैं तो इनका एक डिसेंट्रलाइज वैलेट कमिंग सून है और मेरे को नहीं लगता है कि wazirx exchange या फिर इनकी कॉइन के ऊपर कोई भी इफेक्ट करने वाला है। तो दोस्तों थैंक यू सो मच और ट्रेडिंग करते रहिए और प्रॉफिट लेते रहिए। अदरवाइज़ अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी करते रहिए, जिसमें आपको नई नई नोटिफिकेशन हमेशा मिलती रहेगी। थैंक यू सो मच दोस्तों, धन्यवाद।